Welcome to Black Board Education. आज हम आपके साथ class 12th biology के चैप्टर ecosystem अर्थात पारितंत्र के इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स डिस्कस करेंगे, जो सिर्फ बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ही नहीं बल्कि किसी भी कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि environment सेक्शन से जोड़ के इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आने वाले किसी भी प्रकार के वीडियोस का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली हमारे इस Telegram channel को ज्वाइन करिए, जिसका हैंडल यहाँ दिया गया है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो ज़रूर subscribe करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, झील पारितंत्र में जैव भार का पिरामिड होता है। जी हाँ, सबसे पहले हम समझ लेते हैं पिरामिड होता क्या है। कुछ इस तरीके से थ्री डी तो मैं बना नहीं पाऊंगा, लेकिन फिर भी अगर इस तरीके का कोई फिगर आपको मिलता है तो इसको हम लोग सीधा पिरामिड बोलते हैं, लेकिन अगर वहीं कुछ इस तरीके से मिलता है तो उसको हम लोग इन्वर्टेड पिरामिड या उल्टा पिरामिड कहते हैं। अब क्वेश्चंस को हम लोग देखना शुरू करते हैं। पहला कह रहा है झील पारितंत्र में जैव भार पिरामिड होता है, मतलब अगर भार के हिसाब से देखा जाता है तब। तो अगर झील पारितंत्र का आप अच्छे से अगर बनाएंगे पूरा फूड चेन, तो आपको पता है पहले पहले होते हैं फाइटोप्लैंक्टन, फिर होते हैं जू प्लैंक्टन, ठीक, फिर होता है जो शाकाहारी मछलियाँ होती हैं, और फिर जो कार्निवोरस होते हैं, जो मांसाहारी बड़ी मछलियाँ होती हैं, ठीक है। अगर इनके मांस के हिसाब से इनको आप सजाना शुरू करेंगे तो आप पाएंगे कि जो घास थे, फाइटोप्लैंक्टन थे, वो वज़न के हिसाब से सबसे कम थे, लेकिन जो मछलियाँ थी, जो टॉप लेवल पे थी, कार्निवोर्स थी, जो छोटी मछलियों को खाती है, उनका वज़न काफ़ी ज़्यादा होता है। दैट मीन्स कि जो सबसे निचले हिस्से पे है वो कौन है, प्रोड्यूसर है, और जो सबसे टॉप मोस्ट हिस्से पे है वो कौन सा है, तो जो बड़ी मछलियाँ है वो है। इसका अर्थ हम कह सकते हैं कि यहाँ जो पिरामिड बनेगा वो उल्टा बनेगा, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह का सही क्रम है। अब यहाँ देखिएगा, कोई भी पारिस्थितिकी तंत्र हो, आपको पता है कि वहाँ जो एनर्जी फ्लो होता है वो कैसे होता है, तो किसी भी ecosystem का जो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी होता है वो सन होता है, और उसके बाद से उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं कौन, तो प्रोड्यूसर्स, उत्पादक। तो यहाँ ऑप्शन चेक करते हैं। पहला है उत्पादक, ये भी है उत्पादक, मतलब इसी में से कोई एक होगा, शाकाहारी तो सीधे सीधे आएंगे नहीं। अच्छा, उत्पादक से शाकाहारी होते हैं कि मांसाहारी होते हैं, तो शाकाहारी होते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका निर्माण पारितंत्र में तंत्र से होता है? पहला है खाद्य श्रृंखला, दूसरा है खाद्य जाल, तीसरा है दोनों, और चौथा है कोई नहीं। तो जी हाँ, आप समझ सकते हैं अगर किसी पारितंत्र में खाद्य श्रृंखला का निर्माण हो रहा है, इसका अर्थ है कि वहाँ खाद्य जाल भी बनेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, दोनों। जी हाँ, किसी पारितंत्र में खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल दोनों का निर्माण होता है।
चौथा क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि एक क्षेत्र विशेष में प्राथमिक उत्पादकों की संख्या अधिकतम किसमें होगी? और यहाँ ऑप्शन दिया गया है, पहला है घास के मैदान पारिस्थितिकी तंत्र में, दूसरा है जंगल पारिस्थितिकी तंत्र में, तीसरा है जलाशय में और चौथा है मरुस्थल में। अब यहाँ सिंपली अगर इसके ऑप्शंस को एक एक करके एलिमिनेट करना शुरू करते हैं तो कई बार यहाँ आप आंसर अगर बुक के हिसाब से चेक करेंगे तो वहाँ देता है जंगल, जंगल पारितंत्र, फॉरेस्ट जो होता है ecosystem वो देता है। लेकिन जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, जलाशय पारितंत्र में। जी हाँ, पॉन्ड ecosystem जो होता है वो उसमें जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं उनकी संख्या सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पाँच नंबर, एक खाद्य श्रृंखला किससे आरंभ होती है? कोई भी खाद्य श्रृंखला किससे आरंभ होती है? तो आपको पता है कि जो सन है जिससे एनर्जी किसी भी ecosystem को मिलता है, उस एनर्जी को गेन कौन करता है? तो प्रोड्यूसर्स, उत्पादक, हरे पौधे, ठीक है। तो ऑप्शन अब देखते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीव ये नहीं होगा, प्रकाश संश्लेषण करने वाले से बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं, अर्थात एक खाद्य श्रृंखला किससे शुरू होगी? तो प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, छः नंबर, पारिस्थितिक तंत्र में आहार स्तर को कहा जाता है। जी हाँ, पारिस्थितिकी तंत्र में आहार स्तर को कहा जाता है। अब यहाँ ऑप्शन देखते हैं, पहला ऑप्शन है उत्पादक स्तर, दूसरा है उपभोक्ता स्तर, तीसरा है शाकाहारी स्तर, चौथा है ए और बी दोनों। तो इसमें आंसर इसका सही हो ए और बी दोनों, उपभोक्ता स्तर भी कहते हैं और शाकाहारी स्तर भी कहते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, अगर जैव मंडल से सी ओ टू को हटा दिया जाए तो कौन से जीव पर सर्वप्रथम बुरा प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए, देखिए वैसे किसी भी ecosystem से अगर किसी एक सोर्स को हटाते हैं तो पूरा वो डिस्टर्ब तो हो जाता है, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है कि किस पर सबसे पहले प्रभाव पड़ेगा। तो जी हाँ, जो सी ओ टू का डायरेक्ट उपयोग करते हैं सबसे पहले उन्हीं पर प्रभाव पड़ेगा। और आपको पता है कि जो प्राथमिक उत्पादक होते हैं, मतलब पेड़ पौधे होते हैं, सबसे ज़्यादा उन पे प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि वो सी ओ टू से ही अपना भोजन बनाते हैं। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, प्राथमिक उत्पादक। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर कह रहा है एक झील पारितंत्र होता है, ये तो सीधे सीधे क्वेश्चन है, इसका आंसर डी हो जाएगा, जल विज्ञान। ठीक, नौ नंबर है, अवसादित चक्र के अंतर्गत किसका चक्रीकरण होता है? ऑप्शन है लोहा मतलब लौह, बी है फास्फोरस, सी है दोनों और डी है इनमें से आ, कोई नहीं। तो देखिएगा कि जो सेडिमेंटेशन साइकिल होता है, अवसादित चक्र होते हैं, उसमें बहुत सारे जो तत्व होते हैं उनका चक्रीकरण होता है, जैसे लोहा का होता है, फास्फोरस का होता है, कैल्शियम का होता है। तो इसमें से अगर ऑप्शन के हिसाब से चलेंगे तो लोहा का भी होता है और फास्फोरस का भी होता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी दोनों, मतलब लोहा का भी होगा और फास्फोरस का भी होगा।
दस नंबर क्वेश्चन है, दस प्रतिशत ऊर्जा ह्रास का नियम किसने बनाया? तो ये आपको बिल्कुल पता ही होगा, लिंडेमन ने बनाया, इसलिए दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, एक साधारण खाद्य श्रृंखला का सही क्रम है। कोई भी साधारण खाद्य श्रृंखला का अगर क्रम देखेंगे तो आपको पता है कि वो उत्पादक से शुरू होता है, मतलब घास से पौधों से शुरू होता है। तो यहाँ सीधे सीधे आपको दिख रहा है घास, घास से बकरी, बकरी से मनुष्य, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. चलिए बारह नंबर देखते हैं, ऊर्ध्ववर्ती या शिखरांग अपराइट पिरामिड वह पिरामिड है जो, अच्छा देखिएगा अपराइट पिरामिड मतलब कैसे बनेगा, कुछ इस तरीके से बनेगा ना, और इस पर अलग अलग लेवल्स होंगे, ऐसे बनेगा। तो ऑप्शन अब देखते हैं, ऊर्जा पिरामिड जो सदैव खड़ी अवस्था में होती है, बी ऑप्शन है ऊर्जा पिरामिड जो सदैव उल्टी अवस्था में होती है, सी दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा यहाँ पे सीधा की बात करी जा रही है, इसका, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, जो सदैव खड़ी अवस्था में होती है। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? अगर खाद्य श्रृंखला को, एक साधारण खाद्य श्रृंखला को उठाते हैं तो उसमें सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? तो जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, जो घास होती है, पेड़ पौधे होते हैं, उनकी होती है। इसीलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्पादक। तेरह का राइट आंसर क्या होगा? ए, उत्पादक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदह नंबर, एक झील में द्वितीय पोषण स्तर होता है। जी हाँ, क्वेश्चन है एक झील में द्वितीय पोषण स्तर होता है। तो अगर झील के लिए अगर पारितंत्र, सॉरी फूड चेन आप बनाना शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ से कि जो यहाँ जो फूड चेन बनेगा कुछ इस प्रकार से बनेगा। ये हो गया फाइटोप्लैंक्टन जो तैरते हैं समुद्र में घास, वो हो गए। फिर हो गया जू प्लैंकटन जो छोटे जीव जो उस घास को खाते हैं वो हो गए। फिर होते हैं बड़े मछलियाँ जो इनको खाती हैं, इस जू प्लैंकटन्स को खा जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ से कहा जाए कि सर्वाधिक, सॉरी क्वेश्चन था एक झील में द्वितीयक पोषण स्तर पर होते हैं, तो पहले स्तर पर होते हैं फाइटोप्लैंक्टन, दूसरे पर कौन होते हैं? जू प्लैंकटन, ठीक है। और जू प्लैंकटन का हिंदी क्या होता है? तो इसका हिंदी होता है प्राणी प्लवक। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. एक झील में द्वितीयक पोषण स्तर पर कौन होता है? तो प्राणी प्लवक होते हैं, और उसका प्रोड्यूसर कौन होता है? तो पादप प्लवक होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रह नंबर। कह रहे हैं द्वितीय उत्पादक है। जी हाँ, द्वितीय उत्पादक है। ऑप्शन है शाकाहारी, दूसरा उत्पादक, तीसरा मांसाहारी और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन को देखिएगा तो पहला ऑप्शन है शाकाहारी, दूसरा है उत्पादक, तीसरा है मांसाहारी, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो द्वितीयक उत्पादक पूछा गया है। देखिए इस थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है।
पहली बात कि खाद्य श्रृंखला में उत्पादक एक ही होता है, कोई दूसरा उत्पादक होता नहीं है, इसीलिए इसका इस हिसाब से राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी, जो मेरे हिसाब से भी ज़्यादा परफेक्ट आंसर है। द्वितीयक उत्पादक इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि उत्पादक सिर्फ पौधे होते हैं, इनके अलावा कोई उत्पादक नहीं होता है। लेकिन कई बार आप अलग-अलग बुक्स पढ़ेंगे तो आपको वहाँ हेट्रोट्रॉप्स भी लिखा हुआ मिल जाएगा। हेट्रोट्रॉप्स दैट मीन्स कि जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स से क्या होते हैं कि उन पे डिपेंड करते हैं। लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोलह नंबर, प्रासंगिक और विकिरण में प्रकाश संश्लेषणात्मक सक्रिय विकिरण की क्या प्रतिशत होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पचास प्रतिशत। जी हाँ, मैंने पहले बताया था आप लोगों को, जब इंसिडेंट लाइट रे होती है ना, उसका ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट या उससे कम जो होता है वो पी ए आर कहलाता है, ठीक है। जो, अ, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन होता है ना, वो फिफ्टी परसेंट या उससे कम होता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। लेकिन अगर पूछे कि पौधे पी ए आर का कितना यूज़ करते हैं, तो वहीं दो से दस प्रतिशत तक इस्तेमाल पी ए आर का करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्रह नंबर, पारिस्थितिक तंत्र के दो घटक होते हैं, कौन-कौन से? तो जैविक और अजैविक। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, वन पारिस्थितिकी तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है। जी हाँ, वन पारिस्थितिक तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है। ऑप्शन क्या होगा, सीधा, उल्टा, सी, दोनों, मतलब सीधा या उल्टा दोनों हो सकता है। ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई। इसका राइट आंसर होगा सीधा। जी हाँ, इसका राइट आंसर क्या होगा, सीधा होता है। कारण क्योंकि वन पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्राथमिक उत्पादक होते हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है और जो कंज्यूमर्स होते हैं धीरे-धीरे इनकी संख्या घटते चला जाता है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, सीधा होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में क्या सही नहीं होता है? तो खुला तंत्र, बंद तंत्र, सीम परिवर्तनशील तंत्र, डी में कोई नहीं। तो बंद तंत्र नहीं होता है ये, इसलिए ये सही नहीं होता है। बीस नंबर है, ऊर्जा का पिरामिड सर्व सर्वदा होता है। जी हाँ, ऊर्जा का पिरामिड सर्वदा सीधा होता है, क्योंकि जब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे एनर्जी ट्रांसफ़र होती है तो वो पहले के सिर्फ दस प्रतिशत के बराबर ही ट्रांसफ़र होती है। इसी वजह से हायर ट्रॉपिक लेवल तक जाते जाते ये कम हो जाता है और इसलिए इसका जो पिरामिड बनता है वो सीधा बनता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि वन पारिस्थितिकी तंत्र में शेर का पोषण स्तर होता है। इसका राइट आंसर होगा, अच्छा देख लेते हैं पहले, ये हो गया प्रोड्यूसर, ठीक है, फिर हो गया यहाँ पे मान लेते हैं गोट, बकरी, फिर मान लेते हैं उल्फ, भेड़िया, और फिर मान लेते हैं टाइगर। तो काउंट करिए one two three four, tiger कितने नंबर पे आया या लायन जो भी है कितने नंबर पे आया, चौथे नंबर पे आया, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी टी फोर। हालांकि कई जगह ये टी थ्री भी लिखा हुआ होता है क्योंकि उनके हिसाब से जो फूड चेन वो बनाते हैं वो बनाते हैं उत्पादक का मतलब घास का, फिर हिरन का बना देंगे और फिर लायन का बना देंगे। तो जब इस तरीके के फूड चेन लेकर वो आंसर लिखते हैं तो टी थ्री हो जाता है, लेकिन जो परफेक्ट आंसर मेरे हिसाब से होना चाहिए वो होना चाहिए कुछ इस तरीके से। इसका राइट आंसर क्या होगा, टी फोर होगा। बाईस नंबर देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र का महत्व किसमें निहित है? ऊर्जा के प्रवाह में, पदार्थों के अनुचक्रण में, तो आपको पता है कि ये दोनों में होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऊर्जा के प्रवाह में भी है और पदार्थ के अनुचक्रण में भी है। तेईस नंबर है, किसी पारिस्थितिकी तंत्र में प्रभावी बल किसे कहते हैं? तो सौर ऊर्जा कहते हैं, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था। चौबीस है, किसी भी खाद्य श्रृंखला में हरा पौधा प्रथम कड़ी होता है, क्योंकि, क्योंकि आपको पता है कि सी ओ टू को क्या करता है, वो स्थिर करता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। केवल इन्हीं में वातावरण की सी ओ टू को सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में स्थिर करने की क्षमता होती है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा सी। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thank you for watching, thank you very much.